Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज के इस महत्वपूर्ण लेक्चर में आपके साथ डिस्कस करेंगे पुरस्कार और सम्मान 2023, यानी awards and honours discuss करने वाले हैं 2023 के, जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। ये लेक्चर भी इंपॉर्टेंट है, तो दोस्तों आप इसे नोट जरूर करिएगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन भी दबा लें, जिससे आपको समय पर सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। इसके अलावा हमारे जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, आप हमें वहां भी फॉलो कर सकते हैं। सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं इस लेक्चर की और देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट करिएगा इसे। Dada Saheb Phalke international film festival award में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड किसे मिला है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आंसर हो जाएगा कश्मीर फाइल्स। दोस्तों विवेक अग्निहोत्री के द्वारा इसे डायरेक्ट किया गया है, तो ये कश्मीर के मुद्दों पर आधारित फिल्म है, तो इसे Dada Saheb Phalke international film festival award 2023 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड मिला है। इसके अलावा सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का अवार्ड आर बाल्की को मिला है, सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड रणबीर कपूर को मिला है और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री आलिया भट्ट को मिला है। और दोस्तों इसके अलावा फिल्म उद्योग में उत्कृष्ट योगदान के लिए रेखा को अवार्ड मिला है। सर्वश्रेष्ठ वेब सीरीज का अवार्ड किसे मिला है? Rudra the age of darkness. तो दोस्तों ये सभी पॉइंट भी आपको नोट कर लेना है। अगला क्वेश्चन है 2023 बाफ्टा पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड किसे मिला है? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा all quiet on the western front. ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है। बाफ्टा का फुल फॉर्म क्या होता है? British academy of film and television award. दोस्तों इसकी शुरुआत उन्नीस सौ उनचास में हुई थी। ये यूनाइटेड किंगडम में दिए जाते हैं ये पुरस्कार, ठीक है। और इसमें सर्वश्रेष्ठ मुख्य अभिनेत्री का अवार्ड मिला है कैट ब्लेंचेट को, सर्वश्रेष्ठ मुख्य अभिनेता का अवार्ड मिला है ऑस्टिन बटलर को और बेस्ट डॉक्यूमेंट्री का अवार्ड मिला है नवलनी को। तो दोस्तों ये पॉइंट हैं, इंपॉर्टेंट हैं, नोट कर लें आप इन्हें। अगला क्वेश्चन है, महाराष्ट्र सरकार ने महाराष्ट्र भूषण अवार्ड 2022 किसे देने की घोषणा की है? तो दोस्तों दत्तात्रेय नारायण धर्माधिकारी को 2022 का महाराष्ट्र भूषण अवार्ड दिया गया है। उन्हें अप्पा साहेब धर्माधिकारी के नाम से भी जाना जाता है। और दोस्तों महाराष्ट्र भूषण अवार्ड की शुरुआत उन्नीस सौ छियानबे से हुई थी और इसमें 25 लाख रुपए की नगद राशि प्रदान की जाती है। दोस्तों 2021 का जो महाराष्ट्र भूषण अवार्ड था ये किसे प्रदान किया गया था? तो याद रखिएगा ये आशा भोसले जी को प्रदान किया गया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, यूनेस्को शांति पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो एंजेला मर्केल जी को यूनेस्को शांति पुरस्कार से अभी हाल ही में सम्मानित किया गया है। दोस्तों, एंजेला मर्केल जो है वो जर्मनी की पूर्व चांसलर हैं, ठीक है। उन्होंने 2015 में शरणार्थियों की सुरक्षा की थी, यानी उनकी मदद की थी, तो इसी के लिए उन्हें यूनेस्को शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इस पुरस्कार के अंतर्गत एक लाख पचास हजार डॉलर की राशि प्रदान की गई है। फेलिक्स होफोएट बोगनी शांति पुरस्कार भी इसे कहा जाता है। तो ये जो नाम है ये आइवरी कोस्ट के पहले राष्ट्रपति के नाम पर रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एटीडी बेस्ट अवार्ड 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा एनटीपीसी लिमिटेड को। एनटीपीसी का फुल फॉर्म क्या होता है दोस्तों? National thermal power corporation of India. इसको 1975 में स्थापित किया गया था। यह कोयला आधारित बिजली संयंत्र है। इसका मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में। इसके अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक कौन है? गुरदीप सिंह, ठीक है। तो दोस्तों एटीडी बेस्ट अवार्ड 2023 किसे मिला है? एनटीपीसी को। पैंसठवें ग्रैमी पुरस्कारों में तीसरी बार ग्रैमी पुरस्कार किसने जीता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों ये जो पुरस्कार है ये जीता है रिकी केज ने। इंडिया के हैं रिकी केज, तो उन्होंने तीसरी बार यह पुरस्कार अपने नाम किया है। इससे पहले उन्होंने 2022 में और 2015 में भी ग्रैमी पुरस्कार जीता हुआ है। दोस्तों ग्रैमी पुरस्कार जो है ये संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है, ठीक है। रिकॉर्डिंग एकेडमी के द्वारा इसे प्रदान किया जाता है और यह पुरस्कार पहली बार उन्नीस सौ उनसठ में प्रदान किए गए थे। तो ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं। अगला क्वेश्चन है, हॉकी में उत्कृष्ट योगदान के लिए एफ I H presidential पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो दोस्तों वी के पांड्यन को एफ I H presidential पुरस्कार से अभी हाल ही में सम्मानित किया गया है। एफ I H का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन। तो दोस्तों हॉकी में उत्कृष्ट योगदान के लिए वी के पांड्यन को यह पुरस्कार दिया गया है। यह उड़ीसा से रिलेटेड हैं और उड़ीसा के जो मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक, उनके वो सचिव भी हैं। दोस्तों जो एफ I H है इसका मुख्यालय कहाँ है? लुसाने स्विट्जरलैंड में। इसके वर्तमान अध्यक्ष हैं मोहम्मद तैयब इकराम। ये आप देख सकते हैं, ये है वी के पांड्यन, ये हैं मोहम्मद तैयब इकराम। दोस्तों एफ I H के सदस्य कितने हैं? एक सौ सैंतीस हैं। पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 की बात करें तो उसमें जर्मनी ने बेल्जियम को हरा करके जीता है, यानी कि 2023 का जो विश्व कप है हॉकी का वो किसने जीता है? जर्मनी ने जीता है। और इसका आयोजन कहाँ हुआ था? ओडिशा में हुआ था। यूके में लाइफ टाइम अचीवमेंट ऑनर से किसे सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों हमारे पूर्व प्रधानमंत्री हैं मनमोहन सिंह जी, तो उन्हें यूनाइटेड किंगडम में लाइफ टाइम अचीवमेंट ऑनर से सम्मानित किया गया है। मनमोहन सिंह जी 2004 से लेकर के 2014 तक भारत के प्रधानमंत्री रहे हैं, ठीक है। तो आर्थिक और राजनीतिक जीवन में उनके योगदान के लिए उन्हें लंदन में India UK achievers honours के द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट ऑनर से सम्मानित किया गया है। केंद्र सरकार ने वर्ष 2023 में कितने लोगों को पद्म विभूषण अवार्ड दिए जाने की घोषणा की है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो आंसर है इसका छह लोगों को। पद्म विभूषण कितने लोगों को दिया गया है? छह लोगों को दिया गया है। अगर हम कुल पद्म पुरस्कारों की बात करें तो 106 पद्म पुरस्कार दिए गए हैं 2023 में, जिसमें से छह पद्म विभूषण हैं, नौ पद्म भूषण हैं और इक्यानबे पद्मश्री अवार्ड हैं। दोस्तों ये जो 106 पद्म पुरस्कार हैं इसमें 19 महिलाएं शामिल हैं और विदेशी जो हैं या एनआरआई जो हैं उनमें दो लोग हैं ऐसे हैं जो एनआरआई हैं या विदेशी हैं। सात लोगों को मरणोपरांत यह अवार्ड देने की घोषणा की गई है। ठीक है, तो ये पॉइंट भी आपसे पूछे जा सकते हैं। तो ये क्वेश्चन आपसे बन सकता है दोस्तों कि 2023 में कितने पद्म पुरस्कार प्रदान किए गए हैं, तो 106 पद्म पुरस्कार प्रदान किए गए हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसे पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, यानी बालकृष्ण विट्ठलदास दोषी, जाकिर हुसैन, एस एम कृष्णा, इन तीन लोगों को पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। अब वो छह लोग कौन है दोस्तों, क्योंकि छह लोगों को पद्म विभूषण दिया गया है तो वो छह लोग कौन कौन है जिन्हें दिया गया है? तो बालकृष्ण विट्ठलदास दोषी को इन्हें मरणोपरांत दिया गया है और आर्किटेक्चर के क्षेत्र में दिया गया है पुरस्कार। जाकिर हुसैन जो कि प्रसिद्ध तबला वादक हैं, तो दोस्तों उन्हें आर्ट के क्षेत्र में दिया गया है। एस एम कृष्णा जी को दिया गया है जो कि पूर्व विदेश मंत्री हैं और इन्हें पब्लिक अफेयर्स के क्षेत्र में दिया गया है। दिलीप महलानविस को भी दिया गया है मरणोपरांत, इन्हें मेडिसिन के क्षेत्र में दिया गया है। ओआरएस की खोज की थी इन्होंने, ठीक है, याद रखिएगा। Srinivas Vardhan science and engineering में इन्हें पद्म विभूषण दिया गया है। मुलायम सिंह यादव उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री हैं, इन्हें मरणोपरांत पब्लिक अफेयर्स में पद्म विभूषण दिया गया है। दोस्तों आपके लिए एक इंफॉर्मेशन है कि अगर आप मध्य प्रदेश के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, इसके अलावा एसएससी, बैंकिंग किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो दोस्तों उसके लिए मॉक टेस्ट हमारे ऐप पर उपलब्ध है। ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो वहां से आप डाउनलोड कर लें। इसके अलावा डेली करंट अफेयर्स का जो पीडीएफ है या फिर मंथली करंट अफेयर्स का पीडीएफ है, ये सभी उपलब्ध है हमारे ऐप पर, तो ऐप को जरूर डाउनलोड करें। ये जो मॉक टेस्ट हैं हिंदी और अंग्रेजी दोनों माध्यम में है, तो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। दोस्तों अगर आप इसमें डिस्काउंट पाना चाहते हैं तो मेरा कूपन कोड यूज करिएगा, कूपन कोड है P S hundred. Next question है, ICC cricketer of the year 2022 किसे चुना गया है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा। आंसर है इसका बाबर आजम। किसे चुना गया है? बाबर आजम को चुना गया है। देखिए दोस्तों, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के द्वारा हर साल आईसीसी अवार्ड प्रदान किए जाते हैं, तो इस साल भी आईसीसी अवार्ड प्रदान किए गए हैं, तो उसमें बाबर आजम को ICC cricketer of the year चुना गया है 2022 के लिए।
तो दोस्तों जिसे यानी कि जिस क्रिकेटर को, पुरुष क्रिकेटर को क्रिकेटर ऑफ the year चुना जाता है उसे सर गारफील्ड सोबर्स ट्रॉफी दी जाती है। तो ये किससे दी गई है? बाबर आजम को, ये पाकिस्तान के हैं, ठीक है। इसी प्रकार से महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर को राचेल हीहो फ्लंट ट्रॉफी दी जाती है। तो ये दी गई है नेट साइबर को, जो कि कहाँ की है? इंग्लैंड की। पुरुष test cricketer of the year का अवार्ड किससे मिला है? वेन स्टोक्स को, जो कि कहाँ के हैं दोस्तों? इंग्लैंड के हैं। और पुरुष one day cricketer of the year Babar Azam और महिला one day cricketer of the year Nat Sciver को दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, पुरुष T twenty international cricketer of the year किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है सूर्य कुमार यादव को। किसे चुना गया है दोस्तों? सूर्य कुमार यादव को। इसके अलावा महिला T twenty international cricketer of the year Tahlia McGrath को चुना गया है, जो कि ऑस्ट्रेलिया की हैं। Men's emerging cricketer of the year Marco Jansen को चुना गया है, जो कि साउथ अफ्रीका के हैं। महिला emerging cricketer of the year का अवार्ड मिला है रेणुका सिंह को, जो कि इंडिया की हैं। इसके अलावा men's associate cricketer of the year का अवार्ड किसे मिला है? गेरहार्ड एरासमस को, जो कि नामीबिया के हैं। महिला associate cricketer of the year मिला है ईसा ओझा को, जो कि कहाँ की हैं दोस्तों? यूएई की हैं। डेविड सेफर ट्रॉफी किसे मिली है? रिचर्ड इलिंगवर्थ को, जो कि इंग्लैंड की हैं। और spirit of the cricket award मिला है आसिफ शेख को, जो कि कहाँ के हैं दोस्तों? नेपाल के। तो ये आईसीसी अवार्ड दोस्तों जरूर आप नोट करिएगा, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2022 के सबसे प्रतिष्ठित वैज्ञानिक सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा आर विष्णु प्रसाद को। किसे दोस्तों? आर विष्णु प्रसाद को। तो आर विष्णु प्रसाद के नाम उनहत्तर पेटेंट दर्ज हैं। यह पुरस्कार संस्कृति, विज्ञान, खेल और नवाचार सहित विभिन्न क्षेत्रों में उत्कृष्ट योगदान के लिए प्रदान किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, मनोहर इंटरनेशनल एयरपोर्ट ने वेस्ट सस्टेनेबल ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट पुरस्कार जीता है, यह किस राज्य में स्थित है? तो जो मनोहर इंटरनेशनल एयरपोर्ट है ये गोवा में स्थित है। कहाँ है दोस्तों? गोवा में। तो गोवा मनोहर इंटरनेशनल एयरपोर्ट को एसोचैम चौदहवें अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में एविएशन सस्टेनेबिलिटी एंड एनवायरनमेंट के तहत प्रतिष्ठित बेस्ट सस्टेनेबल ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट का पुरस्कार दिया गया है। दोस्तों इस एयरपोर्ट का जो उद्घाटन है वो 11 दिसंबर 2022 को किया गया है। किसने किया था इसका उद्घाटन? नरेंद्र मोदी जी ने किया था। दोस्तों अगर आपको ये लेक्चर पसंद आ रहा है तो आप इसे लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा, जिससे दोस्तों आप अपने चैनल Studykar को सपोर्ट कर सकेंगे। अगला क्वेश्चन है, किसने मानवता की सेवा के लिए ईसा पुरस्कार 2021-22 जीता है? तो दोस्तों ये जीता है सैंडुक रुइट ने। किसने जीता है? सैंडुक रुइट ने। ये जो ईसा पुरस्कार है या आईएसए पुरस्कार है, ये बहरीन की सरकार के द्वारा दिया जाता है। तो बहरीन का शीर्ष नागरिक पुरस्कार है कौन? ईसा पुरस्कार, और ये दो साल के अंतराल के लिए दिया जाता है। एक मिलियन अमेरिकी डॉलर की इसमें नगद राशि प्रदान की जाती है। और अगर हम बात करें डॉक्टर सैंडुक रुइट की, तो दोस्तों यह एक नेपाली नेत्र रोग विशेषज्ञ हैं। अगला क्वेश्चन है, सर्वश्रेष्ठ विदेशी भाषा फिल्म के लिए 28वां क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड किस फिल्म ने जीता है? तो ये जीता है आर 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 ने। तो दोस्तों एस एस राजामौली की फिल्म है आर आर आर. तो राजामौली की फिल्म आर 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 ने दो पुरस्कार जीते हैं, नाटू नाटू के लिए सर्वश्रेष्ठ गीत का पुरस्कार और सर्वश्रेष्ठ विदेशी भाषा फिल्म का पुरस्कार भी जीता है। किसमें? क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड में। अगला क्वेश्चन है, भारत की किस फिल्म के गाने को गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2023 मिला है? तो दोस्तों ये मिला है आर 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 मूवी को। तो इस मूवी का जो गाना है नाटू नाटू, तो उसे गोल्डन ग्लोब अवार्ड मिला है 2023 का। दोस्तों गोल्डन ग्लोब अवार्ड प्राप्त करने वाला यह पहला भारतीय गीत है। तो ये क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम में बन सकता है। दोस्तों गोल्डन ग्लोब पुरस्कार जीतने वाला पहला गाना कौन है? नाटू नाटू। किस फिल्म का है? आर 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 का है। और इस मूवी के डायरेक्टर कौन है? एस एस राजामौली हैं। दोस्तों ये जो गोल्डन ग्लोब अवार्ड है, यह पुरस्कार अमेरिका में फिल्म और टेलीविजन के क्षेत्र में प्रदान किया जाता है। अवार्ड फॉर ग्लोबल लीडरशिप से किसे सम्मानित किया गया है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों डी वाई चंद्रचूड़ को अवार्ड फॉर ग्लोबल लीडरशिप से अभी हाल ही में सम्मानित किया गया है। तो भारत के चीफ जस्टिस हैं डी वाई चंद्रचूड़, तो उनको हार्वर्ड लॉ स्कूल सेंटर के द्वारा अवार्ड फॉर ग्लोबल लीडरशिप से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर तपन सेकिया को किस राज्य का सर्वोच्च नागरिक सम्मान मिला है? तो दोस्तों उन्हें असम राज्य का सर्वोच्च नागरिक सम्मान मिला है। ठीक है, असम का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है असम वैभव, तो यह किसे मिला है? प्रसिद्ध चिकित्सक डॉक्टर तपन सैकिया को। लास्ट क्वेश्चन है इस लेक्चर का, किस राज्य के निजात अभियान को आईएसीपी पुरस्कार 2022 मिला है? तो ये मिला है छत्तीसगढ़ को। तो दोस्तों आईएसीपी का फुल फॉर्म क्या होता है? International Association of Chief of Police, ये अमेरिका में प्रदान किया जाता है। तो दोस्तों छत्तीसगढ़ की राजनांदगांव पुलिस के नशा विरोधी निजात अभियान को संस्थागत श्रेणी के leadership in crime prevention category में अमेरिका के प्रतिष्ठित आईएसीपी पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। तो दोस्तों ये सभी पॉइंट जो हैं आप नोट कर लीजिएगा, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
आप हमारा ऐप डाउनलोड कर लें। ऐप पर आपको डेली करंट अफेयर्स का पीडीएफ है और जो भी इंपॉर्टेंट पीडीएफ है वो सभी उपलब्ध हैं। इसके अलावा आपको मॉक टेस्ट भी मिल जाएंगे, तो आप मॉक टेस्ट भी ज्वाइन करिएगा। लेक्चर पसंद आया हो तो दोस्तों आप इसे लाइक करें, शेयर करें सभी दोस्तों को सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। जय हिंद, वंदे मातरम।